जैसे जैसे विधान सभा चुनाव नजदीक आते जा रहे हैं वैसे वैसे सफेद पोशाक धारी नेता लोगों के सुख और दुख में शामिल होने पहुचते हुए नज़र आ रहे हैं आज प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के राष्ट्र अध्यक्ष शिवपाल सिंग यादव जनपद मैनपूरी के कस्बा किशनी निवासी एक कॉलिच संस्थापक की मा के निधन पर शोक वेक्त करने उनके आवास पर पहुँचे जहां उन्होंने दो मिनट का मौन धारन कर उनकी आत्मा को शांती के लिए इश्वर से प्रात्ना की इसके उपरांत मौके पर पहुँची मीडिया कर्मियों से वेरूबरू हुए उन्होंने कहा कि बीजेपी सरकार कॉर्परेट ग्रामों के दबाव में किसानों के साथ अन्याय कर रही है बीजेपी दवारा बनाये गए किसान विरोधी काले कानून का विरोध करते वे उन्होंने कहा किस कानून से किसान जमीन का मालिक नहीं मात्र मजदूर बन कर रह जाएगा केंद्र वे प्रदेश तरकार को ये कानून लागू नहीं करना चाहिए इन्हें तत्काल वापस लेना चाहिए लेकिन कुछ लोग अपने निजी स्वार्ट की वजए से ये नहीं होने देना चाहते हैं कि यह सब लोग दंदा चाहते हैं हम तो आई भी चाहते हैं ऐसी गटबंदर की कोई बाद चल लाई है कि नहीं चल लाई है इस पुछना जा रहा हूँ लाई थे यह अपने कहा अपील की है हम तो यह चोटी ठोटी पार्टी हो से मिलेंगे एक राश्टी पार्टी से भी मताते हैं हम समाजबाजी पार्टी नहीं वनाई थी तो हम क्सवर्वाज वार्टी पार्टी पाते हैं, तो हम तो चाहते हैं कि हम अगर अगर अपना स्वायत देखे हैं, मुझे तो आज भी सब कुछ मिल सकता है. अगर जो आखराना का बना स्वाय जोती आगर अगर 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 अजय तो पाइब ड्राव देखे हैं, मुझे तो आज विद बिलस सकता है.